बाबा तेरी मीधी मुर्ली की दिन सुन करके मन हरशाए रास रचाए साथ तुमारे जुम जुम दिल ये गाए ओ ओ जुम उम शंती आज है 27 नवेंबर 2023 की प्यारे बाप दादा के साकार मधुर मुर्ली आज की मुर्ली के सार में बाबा ने इश्वरिय जीवन में इश्वरिय नशा सदा बना रहे उसके लिए कहा कि सदा स्मर्ती बनी रहे कि हम एक्टर है और कहा कि जिनकी बुद्धी में शरिड निर्वाह अर्थ करते हुए यह ज्यान का मनन चिंतन सदर्शन चक्र चलता रहेगा तो सदा खुशी बनी रहेंगी रात को बैठ स्मर्ती में लाओ यह ड्रामा किसे चक्र लगाता है बाबा कहे ऐसे ऐसे चिंतन चलता रहे इसको ही मनमनाभव कहेंगे और सर्विस के लिए कहा कि अच्छा सर्विसे बूल तीखा हो श्यार बन योग युपत बन सर्विस करनी है सब को बाब का पैगाम देना है और कहा तुम बच्चे ग्यान में आये सरेंडर हुए तो तुम बच्चे ट्रस्टी हुए तो तुमको कोई भी बात का फिक्र नहीं करना है लेकिन सरेंडर होने के बाद सर्विस भी करनी है तो रिटन मिलेगा अगर सरिंडर हुए सर्विस नहीं करते तो जो जमा किया वह खाते खाते खतम हो जाएगा इसलिए बाबा कहे तुम्हें सर्विस करनी है मनुष्यों को देवता बनाने की और कहा बाप को याद करते करते कर्मातित अवस्था तक पहुँचना हैं कर्मातित अवस्था वाले को ही फरिष्टा कहा जाता हैं, और साथ में कहा कि सेवा करते हुए यह पक्का याद करो कि कैसे किसको समझाए, समझाते हुए यह निश्चय भी हो कि हम आत्मा भायों को समझाते हैं, और अटेंशन दिलाते हुए कहा कि अंत कोई भी समय आ सकती है, इसलिए पुर्शार्थ लग सुनते हैं प्यारी बाप डादा के महवाक्यों को विस्तार से, आज बाबा कहें मीठे बच्चे दिन में शरीर निर्वाह अर्थ करम करो, रात में बैठ ज्यान का सिम्रण करो, बाप को याद करो, बुध्धी में स्वदर्शन चक्र फिराओ, तो नशा चड़ेगा, पर सो ज्यान का सिम्रण करो, बाप को याद करो, और स्वदर्शन चक्र फिराओ, तो नशा चड़ेगा, आज मुरली से बाबा ने प्रशन पुछा, माया किन बच्चों को याद में बैठने ही नहीं देती हैं, उतर में बाबा ने कहा, जिनकी बुध्धी किसी ना किसी में फंसी हुई राती हैं, जिनकी बुध्धी को ताला लगा हुआ हैं, पढ़ाई अच्छी रिती नहीं पढ़ते हैं, माया उन्हें याद में बैठनी नहीं देती, वह मन मनाभव रह नहीं सकते, फिर सर्विस के लिए भी उनकी बुध्धी चलती नहीं, श्रिमत पर न चलने के कार नाम बदनाम करते हैं, दोखा देते हैं, तो सजाए भी खानी पड़ते हैं, आज मुरली में गीत बजा, तुम्हारे बुलाने को जी चाता हैं, उम्शंती, बच्चों ने गीत सुना, गौड़ फादर को ही बुलाते हैं, स्री कृष्ण को नहीं, बाप को कहेंगे आओ, फ क्योंकि स्री कृष्ण को द्वापर मिले गए हैं, यह सब भुले शास्त्रों से हुई हैं, अभी बाप यथार्त बात समझाते हैं, वस्तों में सारी दुन्या का बड़ा गौड़ फादर हैं, सबको उस एक गौड़ फादर को ही याद करना हैं, बल मनुष्य क्राइस्ट अथवा देवताओ आदी को याद करते हैं, हर एक धरम वाले अपने धरम स्थापक को याद करते हैं, याद करना शुरू हुआ हैं वापर से, भारत में गाया हुआ भी हैं, दुख में सिम्रण सब करे, सुख में करे ना कोई, जो कोई सुख में भी करे, तो दुख का है को ह बाद में ही याद करने की रिस्म पड़ी है क्योंकि दुख हैं बाप को भूल स्रिकृष्ण का नाम डाल दिया हैं लक्ष्मी नाराण के धरम का उन्होंको पता ही नहीं याद तो न लक्ष्मी नाराण को न स्रिकृष्ण को करना है याद एक बाप को करना है जो आदी सनातन देवी देवता धरम की स्थापना कर रहे हैं फिर जब यह भक्त प्रफ़ाति मार्ग में शिव की पुजा करने लगते हैं, तो समझते हैं गीता का भगवान स्री कृष्णा है, उनको याद करते हैं, उन्हों को देख वह भी अपने धरम स्थापक को याद करते हैं, यह भूल जाते हैं कि देवता धरम भगवान ने स्थापन किया है, हम गिता ज्यान का रचेता, गिता ज्यान दाता शिव बाबा हैं, वह है निराकार, वह है निराकार, यह वंडर्फुल बात हुई न, इसके पास भी निराकार का परिचेह नहीं हैं, वह स्टार हैं, सब जग शिव के मंदिर हैं, तो वह समझते हैं कि इतना बड़ा हैं, अखं परन्तु वह तो महतत्व परमधाम में रहते हैं, जहां आत्माई रहती हैं, आत्मा का रूप बरुबर स्टार मिसल हैं, परमपिता परमात्मा भी स्टार हैं, परन्तु वह नौलेशफुल, ब्लीसफुल होने कारण उनमें ताकत हैं, आत्माओं का पिता बीज परमात्मा को क है वह निराकार, मनुश्य को तो ocean of knowledge, ocean of love कह न सके, इसलिए समझाने वाले बच्चों में authority चाहिए, जिनकी बुद्धी विशाल हो, बाबा केते हैं यह गुहियरा समझाने वाले बच्चे भी authority वाले भी चाहिए, और विशाल बुद्धी वाले भी चाहिए, जो कैसे किसको सम जाना है, वह समझ चाहिए, तुम सब में है मुख्य मम्मा, वंदी मात्रम भी गाया हुआ है, कन्याओ द्वारा बान मरवाए, अधर कन्या कुवारी कन्या का रास कहां है नहीं, सरफ मंदिर से ही सिद्ध होता है, जगतम भावी बरोबर हैं, परंतु वे जानते नहीं कि व बाब कहते हैं, मैं ब्रम्हा मुख कमलवारा, रचईता और रचना के आदी मत्य अंत का रास बताता हूँ, ड्रामा में क्या है, यह मनुष्य की बुद्धी में आना चाहिए, यह बिहद का ड्रामा है, इसके हम एक्टर हैं, तो ड्रामा के आदी मत्य अंत का रास बुद्धी में यह रहता हैं, उन्हें बहुत नशा रहता हैं। बबा केते हैं किनको नशा रहेगा? जिनकी बुद्धी में आदी मत्ति अंत की नौलेज हैं। उनको सदा नशा बना रहेगा। यही मन-मना भाव हैं। परन्तु माया रात को भी बैठने नहीं देती हैं। एक्टर्स की बुद्धी में तो ड्रामा का राज रहना चाहिए न। परन्तु है बड़ा मुश्किल। कहां न कहां फस पढ़ते हैं। तो बाबा बुद्धी का ताला बंद कर देते हैं। बहुत बड़ी मनजिल हैं। अच्छी पढ़ाई वाले फिर तनख्वा भी अच्छी लेते हैं न। यह पढ़ाई हैं। परन्तु बाहर जाने से भूल जाते हैं। फिर अपनी मत पर चल पढ़ते हैं। बाब कहते हैं मीथे बच्चे श्रीमत पर चलने से ही तुम्हारा कल्यान है यह है पतित दुन्या, विकार को पईजन कहा जाता है, जिसका सन्यासी लोग सन्यास करते हैं, यह रावन राज्य शुरू होता ही है दापर से, यह वेद शास्त्र आदी सब भक्ति मार्ग की सामगरी है, सर्विस के लिए बच्चों की बुथी चलनी चाहिए, श्रिमत पर चल करो, तरही तरही करते समय, भगवान को याद करेंगे, पार्टिशन के समय कितना याद करते थे, हे भगवान, रहम करो, रक्षा करो, अब रक्षा क्या करेंगे, पाबा केते हैं, मनुशात्माई, दुख में होती हैं, तो बुलाती है, रहम करो, रक्षा करो, अब रक्षा कैसे करेंगे, रक्षा करने वाले को ही जानते नहीं, तो रक्षा करेंगे कैसे, अभी बाप आए हैं, परन्तों मुश्किल कोई की बुद्धी में बैठता हैं, बाप समझाते हैं, ऐसे ऐसे सर्विस करो, यह श्रिमत बाप की मिलती है, ऐसे बाप को पहचान नहीं सकते, यह अबी कैसा वंडर हैं, कितनी समझने की बाते हैं, सारा दिन शिवाबा की याद बुद्धी में रहे, यह ब्रम्हा भी उनका रत साथी ठहराना, बाबा देखते हैं, बच्चे आज बहुत अच्छे निश्चे बुद्धी हैं, कल संशे बुद्धी बन जाते हैं, माया का तु लगने से अवस्था गिरते हैं, तो बाबा इसमें क्या कर सकते हैं, तुम ज्यान में आई, सरेंडर हुआ, तो तुम ट्रस्टी ठहरे, तुम क्यों फिक्र करते हो, सरेंडर किया हैं, फिर सर्विस भी करनी हैं, तो रिटन में मिलेगा, अगर सरेंडर हुआ हैं, सर्विस न नहीं, तुम्हें सर्विस करनी है, मनुष्यों को हीरे जैसा बनाने की, बाबा कहते हैं सरफ सरेंडर वा ट्रस्टी होने से काम नहीं चलेगा, उसके साथ साथ सर्विस भी करनी है, मनुष्यों को हीरे जैसा बनाने की, मुख्य बाबा की रुहानी सर्विस करनी है, जिससे सर्विस नहीं करते तो जाकर दासदासी बनेंगे जो पढ़ाई अच्छी पढ़ते हैं उनका मान भी उचा होता हैं जो नापास होंगे वह जाकर दासदासी बनेंगे बाबा कहते हैं बच्चे मुझे याद करो और वर्सालो बस यह मन मनाभाव अक्षर ही राइट हैं ओश्यन ओफ नौलेज कहते हैं कि मुझे याद करो तो तुम्हारे विकरम विनाशोंगे ऐसे स्रीकृष्ण कहना सके बाप ही कहते हैं माम एकम याद करो और भविश्य राज्य पद को याद करो यह राज योग है ना इससे प्रवरत्ती मार्ग सिद्ध होता हैं यह तुम ही स हैं यह हुश्यार हैं बच्चों को योग युक्त बनना है श्रिमत पर अगर नहीं चलते तो नाम बदनाम करते हैं दुखा देते हैं तो फिर सजाए खानी पड़ती हैं ट्रीबुनल भी बैठती है ना अच्छा मिथे मिथे स्किलधे बच्चो प्रती मात पिता बाप का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते हम रुहानी बच्चों की रुहानी मात पिता बाप दादा को भी याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते अभी रात्री क्लास हैं बाबा कहें बच्चों को पहले पहले समझानी देनी हैं बाप की बिहद का बाप ही हमको पढ़ाते हैं गीता पढ़ने वाले स्री कृष्ण को भगवान कहते हैं उन्हीं समझाना है कि भगवान तो निराकार को कहा जाता है देहधारी तो बहुत हैं बिगर देह है ही एक वह है उचे से उचा शिवाबा, यह अच्छी रिती बुथी में बिठाओ, बिहद के बाप से बिहद का वर्सा मिलता है, वही उच ते उच निराकार परमपिता परमात्मा है, वह है बिहद का बाप, और यह है हद का बाप, और कोई 21 जन्मों का वर्सा नहीं देते हैं, ऐसा भी कोई बाप नहीं, जिससे अमर पद मिले, अमर लोक है सतियुग, यह है मृत्य लोक, तो बाप का परेचय देने से समझेंगे, बाप से वर्सा मिलता है, जिसको देवी स्वराज्य कहा जाता है, बाबा कहते हैं, वर्सा देवी स्वराज्य का बाप ही देते हैं, जिनको स पतित से पावन बन, पावन दुनिया में चलने लायक बन सकते हो कल्प कल्प बाप केते हैं, माम एकम याद करो, याद की यात्रा से ही पवित्र बनना है अभी पावन दुनिया आ रही है, पतित दुनिया विनाश होनी है पहले पहले बाप का परेचे दे पक्का कराना है, बाबा केते हैं सबसे पहले तो नई दुनिया रचने वाला बाप कौन है, उनका परेचे देना है, जब पक्का बाप को समझ जाए, तब बाप से वर्सा मिले, इसमें माया भुलाती बहुते हैं, तुम कोशिश करते हो बाब बाबा को याद करने से ही पाप कटेंगे, वह शुबाबा ब्रम्हा के द्वारा बताते हैं, मुझे याद करो, फिर भी धंदे आदी में भूल जाते हैं, या भूलना नहीं चाहिए, बाबा केते हैं, याद पक्की बनी रहे, तब प्राप्ती हैं, यही महनत की बात हैं, किसको समझाए, पक्का निश्चे भी हो, कि हम भायो अत्माओ को समझाते हैं, सब को बाप का पैगाम देना है, कई कहते हैं, बाबा पांस चलू, दिदार करू, परन्तु इसमें दिदार आदी की तो बात ही नहीं है, भगवान आकर सिखलाते हैं, और मुख से कहते हैं, मु बड़ी बाप को याद करना है, बापने हुकम दिया है, मुझे याद करो, निरंतर याद करने वाले ही विन करेंगे, बाबा कहते हैं, जो निरंतर याद करने का हुकम फॉलो करते हैं, वही नंबर वन लेते हैं, याद नहीं करेंगे, तो मार्क्स कम हो जाएंगे, यह पढ हाई है ही मनुष्य से देवता बनने की, जो एक बाप ही पढ़ाते हैं, तुम्हें चक्रवर्ती राजा बनना है, तो 84 जन्मों के चक्र को भी याद करना है, करमातित अवस्था तक पहुचने के लिए मेहनत करनी है, वह अंत में होनी है, बाबा केते हैं अंत कोई भी समय आ सक इसलिए पुरशार्थ लगातार करना है, नित्य अर्थात प्रती दिन तुम्हारा पुरशार्थ चलता रहे, लोकीक बाप तुम्हें ऐसे नहीं कहेंगे, कि देहके सभी संबंद छोड़, अपने को आत्मा समझो, शरिर का भान छोड़, मुझे याद करो, तो पाप कटें कोई मनुशात्मा नहीं कह सकती, तुम सतो प्रधान बंचाएंगे, यह धन्धा तो खुशी से करना चाहिए ना, भोजन खाते समय भी बाप को याद करना है, याद में रहने का गुप्त अव्यास तुम बच्चों का चलता रहे, तो अच्छा है, तुम्हारा ही कल्यान है, अपने को देखना है, बाबा को कितना समय याद करता हूँ, अच्छा, मिठे मिठे सिकिलधे बच्चों प्रती, याद प्यार और गुड़नाइट, बाप दादा को भी याद प्यार, उम्शंती, शिक्रिया बाबा, शिक्रिया, सारी मुरली से धारना के लिए सार है, पहला मनुष्य को हीरे जैसा बनाने की रुहानी सर्विस करनी है, कभी भी संशे बुद्धी बन पढ़ाई को नहीं छोड़ना है, ट्रस्टी होकर रहना है, दुसरा, शरिर निर्वह अर्थ करम करते भी बाप को याद करना है, श्रिमत में अपना कल्यान समझ चलते रहना है, आज प्यारे बाबा का वरदान है, मन्सा और वाचा की शक्ती को यथार्थ और समर्θ रूप से कार्य में लगाने वाले तिवर पुर्शार्थी भव मनसा और वाचा के शक्ति को यथार्थ और समर्थ रूप से कार्य में लगाने वाले तिवरपुर्शार्थी भव बाबा कहे तिवरपुर्शार्थी अर्थात फर्स्ट डिविजन में आने वाले बच्चे संकल्प शक्ति और वानी के शक्ति को यथार और समर्षरिती से कारिय में लगाते हैं वे इसमें लूज नहीं होते उन्हें यह स्लोगन सदा याद रहता कम बोलो, धीरे बोलो और मधुर बोलो उनका हर बोल योग युक्त युक्त होता है वे आवश्चक बोल ही बोलते व्यर्थ बोल, विस्तार के बोल बोल कर अपनी एनर्जी समाप्त नहीं करते वे सदा एकांत प्रिय रहते हैं बबा ने तिवर पुर्शार्थी आत्मा की निशानी बताई कि ऐसे बच्चे संकल्प शक्ति और वानी की शक्ति को यथार्थ और समर्थ रिते कारिय में लगाते हैं वह अपनी शक्तियों को लूज नहीं करते वह हर बोल योग युक्त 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 बोलते हैं वह एकांत प्रिय होकर अपनी एनर्जी को स्टोर करते हैं जिससे उन शक्तियों को समर्थ और यथार्थ कारिय में लगा सके। आज का स्लोगन है, संपूर्ण नस्टो मुहा वह हैं, जो मेरे पन के अधिकार का भी त्याग कर दे। अभी मातेश्वरी जी के मधूर महवाक्य हैं, उसका सार है, मन के अशान्ती का कारण है करम बंधन और शान्ती का आधार है करम बंधन। और शान्ती का आधार है करमातित। अशान्ती की पहली जड क्या है, मन की अशान्ती का कारण क्या है। मम्मा कहे करम बंधन में फसना, जब तक मनुष्य इन पांचों विकारों के करम बंधन से नहीं छूटे हैं, तब तक मनुष्य अशांती से छूट नहीं सकते, जब करम बंधन तूट जाता हैं, तब मन की शांती अर्थात जीवन मुक्ती को प्राप्त कर सकते हैं, अब सोच क अर्थात चिंतन करना है यह करम बंधन तूटे कैसे और इसे छुटकारा देने वाला कौन है यह तो हम जानते हैं कोई भी मनुशात्मा किसी भी मनुशात्मा को छुटकारा दे नहीं सकती यह करम बंधन का हिसा किताब तोड़ने वाले सिरफ एक परमात्मा हैं वही आकर इस योगबल से करम बंधन से छुड़ाते हैं इसलिए ही परमात्मा को सुख दाता कहा जाता है जब तक पहले यह ज्यान नहीं है कि मैं आत्मा हूँ असल में मैं किसकी संतान हूँ मेरा असली गुन क्या है जब यह बुद्धी में आ जाए तब ही करम बंधन तोटे ममा कहते हैं करम बंधन तोटने का आधार क्या है स्वयम की सत्य पहचान परम पिता परमात्मा की सत्य पहचान और स्वयम के गुनों और शक्तियों की पहचान से ही करम बंधन तोटते हैं अब यह नौलेज हमें पर्मात्मा द्वारा ही प्राप्त होती हैं, गोया पर्मात्मा द्वारा ही करम बंधन तोड़ते हैं, अच्छा, ओं शांती.